पिंक बूथ बनाया गया है। इस बूथ को गुलाबी रंग के बैनर, मेज और कुर्सियों से सजाया गया है। News18 Ladakh से बात करते हुए संयुक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी यूटी Ladakh ने बताया कि Leh में 75 पिंक मतदान और Kargil में 4 पिंक मतदान केंद्र बनाए गए हैं। उन्होंने कहा कि पिंक मतदान केंद्र चुनावी बूथ हैं, जो पूरी तरह से महिलाओं के लिए बनाए गए हैं।
Ladakh में ट्वेंटियथ मई को जो पार्लियामेंट्री इलेक्शन यानी Lok Sabha का इलेक्शन होना है और उसके चलते Ladakh में अलग अलग जगह पर पिंक जो पोलिंग स्टेशन है वो इस्टेब्लिश किए जाएंगे और कुछ किए हुए हैं। और इसी विषय में ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े हैं Joint Chief Electoral Officer UT Ladakh, छो सर। सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। Ladakh में बहुत सारी जगह पे जो pinkpollingstations एस्टेब्लिश किए जाएंगे या कुछ जगहों पे किए हुए हैं, उसके बारे में थोड़ा बताएंगे।
ये pinkpollingstations का कंसेप्ट हमारे पूरे इंडिया में पिछले कई सालों से चलते आ रहे हैं। ये ईसीआई का एक नया इनिशिएटिव है। तो pinkpollingstations का मतलब है जितने भी पोलिंग पर्सनल वहाँ पे होंगे, जो ऑफिशियल्स जो एक्चुअल में इलेक्शन कंडक्ट करते हैं, polling presiding officer, presiding officer 1, 2, 3 करके जितने भी पोलिंग पार्टी वहाँ पे डिप्यूटेड होंगे, वो पूरे के पूरे औरत, वुमेन होंगे। तो उसको pinkpollingstations का नाम ईसीआई ने दिया है। तो Leh में इस टाइप के हमारे 75 पोलिंग स्टेशन हैं, जो कि मतलब एक पॉपुलेशन के हिसाब से एक छो, छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, उसमें एक रिकॉर्ड है 75 पोलिंग स्टेशंस। तो Kargil में हमारे 4 पोलिंग स्टेशन हैं जो कि pinkpollingstations के नाम से इस्टेब्लिश किए जा रहे हैं। तो Leh का एक अगर जो टाउन के आसपास लोग अगर हैं तो देखना चाहे तो डिग्री कॉलेज Leh में जो हाउसिंग कॉलोनी डी का पोलिंग स्टेशन है, वो हमने pinkpollingstations बना के अभी तैयार करके रखा है।
तो इस जो pinkpollingstations में जो है सर, जो फैसिलिटीज़ जो आम पोलिंग स्टेशन होते हैं उसमें सेम होता है कि अलग से इसमें कुछ होता है सर?
फैसिलिटी वोटिंग और उसके हिसाब से कोई फ़र्क नहीं होगा। इलेक्टोरल रोल जो भी आपको इलेक्टोरल प्रोसेस में पार्टिसिपेट करने के लिए जो आपको फैसिलिटी जो होना चाहिए सब कुछ होगा। मगर ये इसमें स्पेशल ये होता है कि इस पोलिंग स्टेशन को हम स्पेशली डेकोरेट करते हैं कि स्पेशल गेट्स लगा के जो पिंक कलर के होंगे, अंदर के जितने भी टेबल और बाकी चीज़ें वो हम पिंक कलर के कपड़ों से, पर्दों से, उनसे सजाते हैं ताकि एक पोलिंग स्टेशन का लुक और वो फील अलग आए। और हम इस पर हमने जितने भी जो वहाँ पे स्टाफ हैं, जैसे फॉर एग्जांपल टाउन में हाउसिंग कॉलोनी के डी के जो पोलिंग स्टेशन है डिग्री कॉलेज में, उसमें हमने जितने भी पोलिंग पार्टीज, जो फीमेल पोलिंग पार्टीज, उनको हमने रिक्वेस्ट किया कि ट्रेडिशनल ड्रेस में आए। तो उस टाइप के कुछ स्पेशल अरेंजमेंट्स हमने रखे हैं, सेल्फी पॉइंट्स रखे हैं, ताकि लोगों के लिए एक थोड़ा यूनिक अट्रैक्शन वहाँ पे मिले और जो खासकर जो फर्स्ट टाइम वोटर्स है, उनको भी एक नया चीज़ एक्सपीरियंस करने को मिले। जितने भी वोटर्स है, वो अपना वोट को वेस्ट या ज़ाया ना जाने दे। एक एक वोट का बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस है, बहुत बड़ा महत्व है। तो और स्पेशली जो फर्स्ट टाइम वोटर्स है, जो हमारे यंग जनरेशन के वोटर्स हैं, उनसे रिक्वेस्ट है, आप सब निकल के पूरा एक जो जमहूरियत का जो प्रोसेस है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, उसमें हिस्सा ले और अपना डेमोक्रेटिक राइट को एक्सरसाइज करें।
और रुकेंगे।